कोई लक्ष मनुस के साहसे बड़ा नहीं हारा वही है जो लड़ा नहीं अगर आपने दसवी पर इक्षा पास कर ली है तो हो जाईए तयार SSE दे रहा है MTS के जरिए सरकारी नोकरी पाने का एक सुनहरा मौका SSE MTS में आपकी 100% सेलेक्शन सुनिशीत कराने के लिए एकदम बेसिक से, जिरो लेबल से और चैप्टर बाई चैप्टर चलाई जा रही है तो भिना देरी किये आज ही जोईन करें SSE MAKER का मुक्ती बैद अधिक जानकारी के लिए डाउनलोड करें SSE MAKER का एप और दिये गए नमबर पर कॉल करें अधिक जानकार दोस्तों मैं आजल सिंग आपको स्वागत करता हूं SSE MAKER की सॉलाइड परफॉर्म पर कैसे हैं आप सभी सूडेंट एक बार जली से आप लोग कॉमेंट करके बताईए तो आप लोगों की तयारी कैसी चल रही है पढ़ाई कैसी चल रही है दोस्तों आज आप लोगों के लिए हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन का स्टार्ट करने जा रहे हैं एक सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं आप लोगों के अगामी एक्जाम के लिए आप लोगों की बहुत ज्यादा डिमांड थी कि सार हमने बहुत से फॉर्म भर और बहुत से एक्जाम की तयारी कर रहे हैं तो देखिए अगर आप बिहार पुलिस के लिए फॉर्म भर रखें, MP पुलिस के लिए, UB पुलिस की भी तयारी कर रहे हैं, दिल्ली पुलिस भी आगे चल के तयारी करेंगे, SSC, CSL, CHSL, MTS और railway एक्जाम की तयारी कर रहे हैं, त तो इस सीरीज को आप लोग जरूर कांटीनू रखिए, डेली आप लोग इस क्लासेज को ज्वाइन जरूर करिएगा, क्योंकि यह क्लासेज में जो हम कोशन कराने वाले हैं, बहुत ही सेलेक्टेड कोशन कराने वाले हैं, जब आप इनमें कुछ दिनों तक पढ़ेंगे, उसके बाद आप प्रिवेशर के पेपर देखेंगे, तो आपके प्रशन बड़े आराम से बनने लगे, आप कैसे हो प्रशन होगा, आप आराम से कर लेंगे, क्योंकि इसमें आप लोगों को कॉंसेप्ट भी सिखाएंगे, तरीका भी सिखाएंगे, साट ट्रिक भी जो तो मन लगा की पढ़िए, अच्छे से आप लोग तयारी करिए, चलिए, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, आप सभी को गुड इवनिंग, जल्दी से आप सारे बच्चे जुड जाई है, कॉपी पेन ले के बैठेंगे, और आप सभी स्टूडेंट नोट भी करेंगे ठीक है, चलिए, तो आज की ग्लास को हम आगे कंटिन्यू करते हैं, और आप सभी स्टूडेंट देखेंगे पहला कोशन, पहला कोशन बहुत ही सिंपल कोशन है, इस कोशन का आप लोग आंसर दे तो, हम देखना चाहते हैं, कितने स्टूडेंट इस कोशन का आंसर दे रहे आपको पेन उत्पाने के बिल्कुल भी जोरत नहीं हम आपको सौर्टिक बताएंगे पहले आपको समझने की जोरत है कौसिंडि बोल और और संख्यों का यूग 88 है और ँनका अंतर 12 है संख्याओं का गुड़न फल होगा गुड़न फल क्या फटाफणर कोमेंट करें तो आप लोग स्क्वोस्चन का आंसर क्या होगा ? Eक साथ आप लोग कमेंट करके बताये पुरी से कॉमेंट करें जल्दी से कॉमेंट करें लिए और जान ऑंक से कुमेंट करें गाने, और साथ लिए जो पुर इस कुस्जिन का अनसिर क्या रहे है x और y है दो संख्याओं का योग जो है 28 है मतलब x प्लस y बराबर क्या है 28 और कह रहें और उनका अंतर अंतर क्या है 12 है क्या है उनका अंतर 12 है अंतर 12 है मतलब x-y बराबर 12 तो बोल रहा है संख्याओं का गुड़न फल, संख्याओं का गुड़न फल का मतलब x गुने y, यानि की x y पूछ रहा है, x गुने y क्या होगा, यह पूछ रहा है, अब यहाँ से x और y की value आप बड़े आराम से निकाल सकते हैं, कुछ करनी की ज़रूरत नहीं है, बस आप सम अगर यह देखे, पहला समीकरण यह दूसरा समीकरण यह, अगर हम इन दोनों समीकरण को जोड़ दे, तो plus y और minus y, cancel हो जाएगा, सिधा सिधा कटेगा, ध्यान दीजेगा, सारे बिच्चे देखिएगा, यह क्या होगा, प्लस y और minus y, सिधा सिधा क्या होगा, कटेगा, य 40 बटा का दो, यानि की 20, x बराबर क्या गया, 20, अगर x बराबर 20 है, तो हम x की value समीकरण 1 में रख दे, या 2 में रख दे, किसी में भी आप रख सकते हैं, तो x बराबर अगर आप 20 रख देंगे, तो 20 प्लस का इधर है, ध्यान दीजेगा, 20 प्लस का इधर है, उधर जाएगा, तो y बराबर क्या हो जाएगा, अठ हो जाएगा, तो x बराबर 20 और y बराबर 8, तो x बराबर क्या होगा, x our बराबर होगा 20 बने 8, तो 1060 अभी हम आपको एक और तरीका बता रहे है, easy तरीका बता रहे हैं, पहले ये बता, वा circumstance हैं समिश में आए क dificil ने, , 160 आप लोगों को बता रहे है, method 2, जब कभी भी ऐसे question आए, देखिए, जब कभी भी ऐसे question आए, दो संख्यों का योग मतलब, x plus y बरबर क्या है, 28, और उनका अंतर, x minus y बरबर क्या है, x minus y बरबर क्या है, 12 है, तो और आप से पूछे, x की value क्या होगी, y की value क्या होगी, और द बरबर क्या होगा, 28 plus 12 बटा का 2, तो 28 plus 12 बटा का 2 का मतलब 28 बटा का 2, यानि की 20, x की value क्या आगई, 20, ठीक है, अगर y की value पूछे, तो क्या करना है, दोनों को घटा के, यानि की दोनों को घटा के, मतलब दोनों का difference, अंतर, 28 में से क्या करेंगे, 12 घटाएंगे, तो 16 कर देना है, तो y बरबर क्या हो जाएगा, 28 में से बारे 16, 16 बटा का 2, मतलब 8, x और y की value क्या आगई, 20 और 8, और गुड़न फल पूछ रहा है, तो xy बरबर क्या होगा, xy बरबर, 20 गुने 8, मतलब 170, ये आपका method टूरा, कुछ नहीं करना है, अभी हम आपको सम्झा रहे तो क्या होगा, 40, 40 का अधा 20, ठीक है, फिर उसके बाद से इनका अंतर कर दीजे, 28 में से बारा घटा देंगे, तो क्या होगा, 16 का अधा 8, एक संख्या 20, एक संख्या 8, और 20 वट्थे 160, गुड़न फल आ गया, बस पेन उठाने की कोई जरूरत नहीं है, आप बड़े आरा से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है, चले, क्लेर है, समझ में आगे सभी को, चले, नेक्स कोशिन के तरफ, अगला कोशिन देखिएगा, कोशिन नमबर दूसरा, कोशिन नमर दूसरा जोयना, बहुत इंपोर्टेंट है, ये कोशिन हम आप लोगों के लिए लाएं, टेस्ट के दूसरे को, दिवाली का कार्ड भेज कर सुभकामनाय दी, इस मित्रों के समुह में, इस मित्रों के समुह ने कितने कार्ड खरीदे, कोशिन को एक बार देखिएगा, सारे बच्चे बार कोशिन देखिए, दिवाली के तेवार पर 12 मित्रों ने एक दूसरे को, दिवाली का क एक दूसरे को और सूबसक्राइब धी कराइए इस मित्रों के समोहुन ने कितने चार्ड खरिद यानि टोटल जन्हीं की रख़रि यह द्वारा यह बताना है जल्दी से विटायें आप लोग कुछ बच्चे आंसर दे रहे हैं कुछ कुछ लोगों का अंसर नहीं आ रहा है, बोभी और आओ, बहुत दक्षे, वेरी गुड, चलिए, हाँ, कुछ ही बच्चों का अंसर आ रहा है, आमीर हुल हुश्ण, अच्छा, और कौन है, आंसर सारे बच्चों का नहीं आ रहा है, क्यों? कुछ ही बच्च आ रहा है, बाकी लोग आंसर नहीं रहा है, 144, 144 , 144 सा अशर नहीं हुआ, 144 इस क्योश्ट का अंसर नहीं होंगा, थोड़ा सा आप दिमाग लगा सकते हैं, आप दिमाग लगा लीज़े, ऐत्छे, थोड़ा उसके बाद आपके चार मित्रों गए, तो आप कितने कार्ड खरी देंगे, अगर दोस्तों को कार्ड देना हो, अगर आपका ग्रूप है, एक मित्रों का आपका ग्रूप है, पांची लोगों का ग्रूप है, मान लिजे तीनी लोगों का है, तीन लोगों का है, इसमें एक तो जितने मित्र होते थे आप लोग जोड़ते थे एक दो तीन चार चार मेरे मित्र दिख रहे हैं ठीक है और अपने आपको भी जोड़ते थे नहीं अपने आपको नहीं चार जो मित्र थे ना उनी के लिए कार्ड खरते थे चार अगर तीन मित्र हैं आप लोग मान लीजिए यहाँ पर थोड़ा से समझना है दिवाली के तेवार पर 12 मित्रों ने एक दूसरे को दिवाली का कार्ड भेज कर सुपकामनाय दी मतलब यह 12 मित्र हो गए 12 मित्र हो गए तो प्रतेक मित्र कितनी कार्ड खरीदेगा 12 बारा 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 खरीदेगा नहीं बारा बारा नहीं खरीदेगा मनली जी आप लोग 5 मित्र का आपका गुरूप है ठीक है तो आप कितनी कार्ड खरीदेंगे 4 ही आप मित्रों के लिए कार्ड खरीदेंगे बाकी ओभी क्या करेंगे 4 खरीदेंगे समझ रहे, तो सब कितने खरीदेंगे, चार-चार खरीदेंगे, तो 5 लोग हैं तो 20 हो जाएगा अगर यहाँ पर बात करें, तो 12 मित्र है, कितने मित्र है, 12 मित्र है तो प्रतेट मित्र कितनी काड़ खरीदेगा, अपने आपके लिए तो काड़ खरीदेगा नहीं अन्य मित्रों के लिए, तो उसके लिए 11 मित्र उसके हो गए, ठीक है, 11 वो अप्लस अपने, तो अपने के लिए तो खरीद नहीं रहे, तो 12 गुने 11, 12 गुने 11 बराबर क्या होगा, 12 तहां में 120 और 12, 132, आंसर होगा, टोटल कितने कार्ड खरीदे, तो 132, आंसर होगा, option number C, और सभी का आंसर आ रहा था, 144, 144, 144 आंसर इसमें, option में है, इसमोज़ आप लुक सोच रहे थे, बारा बारा खरीदेंगे, तो 144 होगा, आंसर दे देंगे, ऐसा नहीं होता है, समझना है, यह सब समझने वाले question है, बहुत ज्यादा है, इसमें दिमाग लगाने की जोरत नहीं है, बस समझ लेना है, थोड़ा सा, अंसर आ जाएगा, चलिए, सभी का अंसर आ गया है, कि नहीं एक बर बताईए, तो एक बर कॉमेंट करिए, सारे बच्चे, क्लियर है, समझ में आ गया है, सभी को, बहुत अग्स है, वेरी गूड, एक दम सही, चलिए, समझ में आ रहा है आप लोग देखेंगे, कोशे नमर तीसरा, कोशे नमर तीसरा देखिएगा, कोशे नमर तीसरा जो है, काफी इंपोर्डेंट है, ध्यान से देखेंगे, अच्छे से समझने का प्रयास करिएगा, कोशे ने एक चुनाव में दो उमिदवार थे, हारने वाले उमिदवार ने इस question cancer क्या होगा फटबद बताएं एक साथ comment कर इस question cancer क्या होगा देखिए यहां पर बोल रहा है एक चुनाव में दो उमिदवार थे कितने उमिदवार थे दो उमिदवार थे ध्यान दिजेगा दो मिदवार थे तो total vote क्या पूछ रहा है ध्यान दीजिएगा, कुल मतों की संख्या पूछ रहा है, तो कुल मत कितने परसेंट होंगे, कुल मत अगर हम बात करें, तो 100% होगा, इसी 100% में क्या होगा, दो उमिद्वार है, एक जीता है, एक क्या है, एक जीता है, और दूसरा क्या है, हारा है, यही तो, और बोल रहा है प्रशन में बोल क्या रहा है बच्चो देखिएगा प्रशन में बोल रहा है कि हारने वाले उमिद्वार ने 41% मत प्राप्त किया यह जो हारा है ना यह 41% ओट पाया है कितना 41% ओट पाया है तो जीतने वाला कितना पाएगा 100 में से 41 घटा देंगे तो जीता होगा वो कितना पाया 59% यानि कि 69% उट किसने पाया बताईएगा 69% किसने पाया जोजीता अब बोल रहा है यहाँ पे देखिएगा सभी बच्चे देखेंगे अच्छे से वहाँ 5580 मतों से पराजित हो गया मतलब जो हारा उसका कितने उट से हारा है वो 5580 देखिएगा तो यानि इनके बीच का जो डिफरेंस रहा है अंतर रहा है वो कितना मत रहा है 5580 तो आप पहले यहाँ पे देखिएगा सभी बच्चे देखेंगे अच्छे से समझने का ब्रयास करिएगा जो इनके परसेंटेज में डिफरेंस है अंतर है और कितने का है उनसेट में से क्या करेंगे 41 5580 कितना है 5580 है और हम लोगों से प्रसेंट में बोल रहा है बोल रहा है कुल मतों की संख्या कितनी थी कुल मत मतलब 100% अगर 18% बराबर क्या है 18% बराबर 5580 है तो 100% बराबर बताइए बच्चो क्या होगा बताईगा 5580 बटा का 18 यह 1% हो गया और 100% बताना है तो गुने 100 तो आप इसे कटा सकते हैं बड़े आराम से कैसे कटाएंगे बड़े आराम से देखिएगा देखिए 18 से कटेगा 18 तियाई 54 और 15 होगा और 18 मिल का ठारा होगा 18 एकाb 18 और यह 0 और यह 100 यानि यह 310 के पीछे दो जिरो और लगा देंगे तो कुल्मत जो होगा ओ क्या होगा जो कुल्मत होगा यानि की कुल्मतों की जो संख्या होगी ओ क्या होगा तो टोटल आंसर इसका क्या होगा 31,000 ओप्शन नमबर क्या होगा ये सही होगा बहुत अक्स है जितने बच्चे आंसर दे रहे न आप लोग 31,000 एकदम सही है देखिए आप लोगों के लिए हम बहुत ही सांदर तरीके से ग्लास ला रहे हैं आप लोग डेली ग्लास को ज्वा पुलिस कोंस्टेबल की तैरी कर रहे हैं अगर आप चंडिगर पुलिस की तैरी कर रहे हैं तो भी आपके लिए क्लास इंपोर्डेंट है ठीक है दिल्ली पुलिस हो गया यूपी पुलिस हो गया आपके SSC, CZLC, SSL, MTS, Railway सभी एक्जाम के लिए क्लास इंपोर्डेंट है बस आप लोग अच्छे से पढ़िए मन लगा के तैरी करिए और अपने सेलेक्शन को सुनिशित करिए ठीक है चले आगया है समझ में सभी को समझ में आगया है very good चले next देखेंगे अगला question देखेंगे question number 4 question number 4 जो आपके सामने है ये भी most important question है पूछा गया question है इसका answer आप लोग देंगे question है एक दुकांदार एक बस्तु पर उसके क्राय मुल्य का 3 बटा 4 भाग अंकित करता है यदि वह अंकित मुल्य पर 40% लाव लेकर 40% लाव लेकर उस बस्तु को बेचे तो उसे कितने प्रति क्रेमुल क्रेमुल नहीं बता है तो क्रेमुल आप कुछ भी मान सकते हैं जो 3-4 के क्या हो गुडेनफल में हो या 4 से विभाजित होने वाली संख्या हो आप ऐसा कुछ भी मान सकते है ठीक है देखिएगा उसके क्रेमुल के देखिएगा एक दुकांदार एक बस्तु पर उ अंकित मुल आएगो उसके 140% कर दीजिए और देखिए कि वह कितना क्रेय मुल से ज्यादा है या कम है तो ज्यादा है तो प्राफिट होगा कम है तो लॉस होगा और प्रतिसत में आप कैलकुलेट करिए 6% प्राफिट आ रहे हैं सबका 6% 6% 6% 6% इसका आंसर नहीं होगा अगर आपका 6% आंसर आ रहा है तो प्रेशन बहुत ही आसान है आप आप बीना पेर उठाए इसको आंसर दे सकते हैं देखिए माल लीजिए जो क्रेय मुल है माना माना क्रेय मुल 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 क्रेय मु एक बस तुके, उसके क्रेय मुल्य का 3 बटा 4 भाग अंकित करता है, तो जो अंकित मुल्य होगा, ध्यान दीजेगा, जो अंकित मुल्य होगा, क्या, अंकित मुल्य, अंकित मुल्य का मतलब क्या होता है, अंकित मुल्य का मतलब होता है, MP, वो क्या किया है, क्रेय मुल्य का 3 ब अंकित मुल्य पर 40% लाव लेकर उसे बेचा, बेचा मतलब जो इसकी सेलिंग प्राइस है, SP है, और ये अंकित मुल्य पर 40% लाव लिया है, मतलब अंकित मुल्य का 140%, बताईएगा सारे स्टूडेंट, क्या होगा, कुछ करने की जौरत नहीं है, आसान है, बस अब इसमें क्या करना है, देखिएगा, 25 और 75, अब देखिएगा, अब ये 4 से कटेगा, 4 तियाई, 4 तियाई 12, और 20 हो गया, यहां पर, 4 पच्चे 20, और 35 तियाई 105, यानि जो SP हो गया, वो क्या हो गया, 105, यहां पर आपको थोड़ा से समझना है, अच्छे से देखिएगा, य और जो SP आ गया, और 105 आ गया, यानि कि यह तमाम प्रिक्रिया करने के बाद, यानि कि अंकित मुल ने 3 बटा 4 किये, फिर उसके बाद से उसमें हमने 40% profit calculate किया, तो यह दोनों प्रिक्रिया करने के बाद, यानि 100 की बस्तु को 105 में बेचा गया है, तो 100 की बस्तु को 105 में बे profit percent कैसे calculate करेंगे profit percent ब्रावर होता है profit upon cp into hundred percent यही होता है न profit percent तो profit क्या हुआ बताइएगा सारे बच्चे जो profit percent होगा वो होगा 5 का profit हुआ 100 पर हुआ और गुने कर देंगे 100 क्या करेंगे 100 तो 100 से 100 cancel 5 यानि जो profit का 5% हो गया 5% कितने percent का profit हुआ 5% का profit हुआ आंसर होगा option number c लाव होगा 5% का profit होगा 5% का एक दम आसान है समझ में आया यहां इतना लिखने की ज़रूरत नहीं थी बस हम आपको समझाने के लिए लिख दिये ताकि आप सारे बच्च अच्छे से समझ सके और ऐसे question आए तो आप लोग solve कर सके चलिए बताइए समझ में आया की नहीं समझ में आ गया है तो एक बार यसर कॉमेंट कर दीजिए फिर आगे चलेंगे next question के तरफ फटा फट कॉमेंट करिये सभी student एक साथ कॉमेंट करिये बहुत अक्षे बहुत अक्षे एक दम सही जितने student आणसर देरे 5% लाव एक दम सही है बहुत अक्षे समझ में आनि आप लोगों को आ गया है चले आगे आगे चले next question के तरफ चले बहुत अक्षे चले question number आप देखेंगे 5 question number 5 का अंसर दीजे तो easy question है आसान है चले formula बेस question है पूछा गया question है चलिएगा पूछा गया question है और most important question है ध्यान से देखेंगे और इस प्रस्ण का अंसर दीजेगा question है पहले bracket में है 893 plus 786 का square है माइनस दूसरे bracket में है 893 minus 786 का square है फिर बटा में है 893 गुने 786 का मान आपको बताना है जल्दी से बताइए तो इस question का अंसर क्या होगा बहुत ही छोटा मान होगा बहुत ज्यादा करनी की जोरत नहीं है यह formula based question है आप बड़े आराम से solve कर सकते हैं जल्दी से बताइए अब पर class कप से सुरू होगा अब पर class देखिए SSC MTS की कल से आप लोगों की classes होंगी यूटूब पे भी हम आप लोगों के लिए demo classes schedule करा चुके हैं और आप लोगों के लिए भी हार पुलिस में भी मैस की classes start हो जाएंगी कल से ठीक है सारी classes एक दो दिन में एक दम अपने टाइम से start हो जाएंगी एक दम सोचार रूप से ठीक है बड़ाई इस question का answer आप लोगों दीजिए बड़ाई क्या answer आ रहा है समझी है आप लोग समझी है समझी है answer आ रहा है बहुत सारे बच्चा answer दे रहे और answer सही दे रहे है कुछ लोग समझी नहीं पा रहे है कैसे होगा देखिए इस question में कुछ नहीं करना है अगर हम 893 को a मान ले और इसको हम 786 को b मान ले तो यह होगा a plus b का whole square और यह हो जाएगा a minus b का whole square देखिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना हैं बस आपको यह देखना है न हम इसको क्या मान रहे हैं a इसको क्या मान रहे हैं b ध्यान दिजेगा और ये क्या हो जाएगा आपका a और ये क्या होगा आपका b अगर हम इसे a-b के format में लिखें तो ये हो जाएगा a-b का whole square minus a-b का whole square बटा में होगा a into b यही तो है बस a-b का whole square करेंगे तो यह होगा a square plus b square plus 2ab और यह minus, दूसरे bracket में क्या है, यहाँ पर समझेगा, थोड़ा सा समझना है a square plus b square minus 2ab क्योंकि a minus b का holy square है, तो यह minus का है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर थोड़ा सा समझना है, और बटा का क्या होगा, a गुने b यही तो है, बस इसी को क्या किये, explain कर दे, अब देखिए, अब हम इसे लिख रहे हैं, तो यह होगा a square plus b square plus 2ab, और यहाँ पर minus का अगर गुना करेंगे, तो minus a square, फिर यह होगा minus b square, minus का minus में गुना होगा, तो plus 2ab हो जाएगा, ठीक है, और बटा का नीचे आपका क्या होगा, a गुने b यही तो है, आप देखिए, ज्यादा कुछ नहीं करना है, अब देखिए, क्या कुछ कटने वाला है, तो देखेंगे plus a square से minus a square cancel, plus b square से minus b square cancel, plus 2ab और plus 2ab मिलके, plus 2ab और plus 2ab, 4ab हो जाएगा, यह क्या हो जाएगा, बराबर में लिखेंगे तो 4ab और बटा का नीचे क्या है, ab, तो ab से ab cancel, बराबर में आजा 4, answer क्या होगा इस प्रशन का, answer होगा 4, option number होगा b, बताई, बस, बचा कुछ, कुछ नहीं बचा, बचा है सिर्फ 4, अब यह नहीं कि आप इसका square करिये और solve करिये, यह सब नहीं करना है, बस ऐसे solve करना है, answer आ और हम आपको बता दे, UP Police Constable के लिए अगर आप बात कर रहे हैं, application पे class, app पे class बात कर रहे हैं, तो हम कोशिस कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं कि 15 July से आपकी classes स्टार्ट कर दी जाए, app पे वी, ठीक है, चलिए, question यह समझ में आ गया, तो इसका answer क्या होगा, 4, answer होगा, 4, सब कर यह समझ में आगया है, समझ में आगया है, देखिए, question No. 6, question No. 6, question no. 6, question No 6, question No. 6, question No 6, first question No 6 is really simple question है और important है क्योंकि ऐसे question पूछे गए है कई बार exam में देखिए आज की class में जो हम question लिये हैं और प्रिवेशर के papers हैं जिसमें यूपी police का question है भी हार police का question है MP police का question है दिल्ली police का question है ठीक है सारे question सामिल है आप लोग बस अच्छे से देखिए समझिए चीजों को और classes को हम अभी बेसी question से start कर रहे हैं धीरे धीरे हम करके इसमें level बढ़ा देंगे ठीक है ताकि आप लोगों को समझने में दिक्कत ना हो question बोल रहा है 20 पेनो की कीमत 25 पेनो के विक्रयमुल के बराबर है तो कुलहानी का प्रतिसद क्या है बताना है इसका answer दीजिए सारे बचिए आणसर दे जल्दी से की कीमत मतलब क्रयमुल है 25 पेनो के बिक्रायमुल के बराबर है ठीक है ध्यान दिजिएगा 20 पेनो की कीमत मतलब 20 पेनो का जो CP है कौश प्राइस यानि क्रायमुल है ओ है किसके बराबर है 25 पेनो के बिक्रायमुल 25 पेनो के बिक्रायमुल मतलब सेलिंग प्राइस SP के बराबर है तो बोल रहे कुल हानी प्रतिसत क्या है हानी कितने परसेंट की हुई देखिए CP और SP को एक तरफ रखिए इधर CP है उदर SP है तो यह आएगा SP भाग में हो जाएगा ठीक है उदर क्या है 25 है इधर 20 है उन्हें में तुदर जाएगा तो भाग में हो जागा यह बस कुछ नहीं अब डारिक कंपेर कर लीजिए यहीं पर कंपेर करने हैं बहुत नहीं सोचने है CP 25 है SP 20 है मतलब 25 में खरीदे 20 में बेच दिये तो क्या हुआ लॉस हुआ कितने का हुआ पांच का हुआ तो लॉस परसेंट वराबर क्या होता है हानी प्रति क्या है 25 है और गुने क्या करेंगे 100 तो 25 चोग को 100 पांच चोग को 20 यानि जो लॉस परसेंट होगा 20 परसेंट क्या होगा 20 परसेंट आंसर होगा option number B कुल हानी प्रतिशत क्या होगी 20 प्रतिशत क्या होगा 20 प्रतिशत क्या होगा 20 प्रतिशत 25 नहीं 25 नहीं 20 प्रतिशत option number B बता ये clear है समझ में आगया सभी को या दुबार को समझाए PAC को जल्दी से comment करें सारे बच्छे कोमें करें बताएं को बहुत अग्षे बहुत अग्षे जितने बच्छे answer दे रहे हैं 20% एकदम सही है 25 शूर ने 25% 19, option no le झी, ृच्छी ठीक है sorry option no become similar important है ध्यान से देखिए कोशन बोल रहा है ए तथा बी नल एक टंकी को क्रमसा छे घंटे तथा नौ घंटे में भर सकता है ध्यान दीजिएगा नल सी इसे बारा घंटे में खाली कर सकता है यदि तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय में भरेगी इसका यह पूछ रहा है जल्दी से कॉमेंट करें इस कोशन का अंसर आप लोग बताईए एक साथ कॉमेंट करिए बताई इस कोशन का अंसर क्या होगा विहार पुलिस में मैस की क्लासे कप से स्टार्ट होगी कल से स्टार्ट होगी विहार पुलिस में मैस की क्लासे कल से जो SSC MTS का फी है 7000 नहीं है 700 रुपे दिखा रहा होगा अगर आप coupon code क्या coupon code लगाएंगे इस पे MTS 50 तो ये 700 की जगा क्या हो जाएगा जब MTS 50 code लगाएंगे तो ये 350 का हो जाएगा ठीक है हाँ ये coupon code आप जरूर लगाएंगे सारे बच्चे जो MTS के बैच से जुड़ना चाहरे है तो ये 350 हो जाएगा ठीक है चली समझ में आ गया question question का answer क्या रहे अलग अलग आ रहे आप लोगों का कुछ बच्चे answer सही दे रहे हैं बहुत अक्स है कुछ बच्चों का समझ में नहीं आ रहे है चली समझार देते हैं देखिए कैसे समझना है यहाँ आप देखिएगा एक बार इस question को देखिए question देखिएगा समझार है अच्छे से देखिए बोल रहा है A तथा B नल एक टंकी कुक्रम सथ 6 तथा 9 घंटे में भर सकते हैं मतलब 2 नल है एक है A दूसरा है B A जो है वो 6 घंटे में B जो है वो 9 घंटे में भर सकते हैं और C इसे 12 घंटे में खाली कर सकता है C जो है ना खाली करने वाला है 12 घंटे में खाली कर सकता है मतलब कहने का मतलब है A जो है ना ये प्लस कर रहा है बी भी प्लस कर रहा है, C माइनस कर रहा है, तो यहाँ पे 6, 9 और 12 का LCM क्या होगा, 12 तो होगा नहीं, क्योंकि 9 से नहीं कटेगा, 12 दुना के 24, 9 से नहीं कटेगा, 12 यह 36, 36 इसका LCM होगा, यानि टोटल जो टंकी है, माल ने जिए, वो 36 लीटर की है, अगर यह 6 घंटे में भ भरेगा, 6, 36 यानि 6 लीटर प्रती घंटा भरेगा, तो 6 घंटे में पूरी टंकी फूल, यह 9 घंटे में भर रहा है, तो 9, 4 लीटर प्रती घंटा भरेगा, इसलिए, क्या होगा, 9 घंटे में पूरी टंकी फूल, यह 12 यह 36, यह 3 लीटर प्रती घंटे के हिसाब से खाली कर होगा बताइएगा 6, 4, 2, 10 में 3 जा 7 या नि 7 लीटर प्रतिघंटा ही भरेगा, टंकी में पानी किसे जाएगा 7 लीटर प्रतिघंटा, क्यों जाएगा, क्योंकि पहला 6 बहर रहा है दूसरा 4 ये लिक दसमार है, और तीसरा इसके साथ ही चल रहा है जो तो कितने लीटर की है बदाइएगा 36 लीटर की है तो कह रहा है यहाँ पर यदि तीनो नलो को एक साध खोल दिया जाए तो तंगी कितने समय में भरेगी बदाइएगा टोटल टाइम पूछ रहा है जो तंकी भरेगी क्या बोल रहा है तो इसके लिए कुछ नहीं करना है 36 है और 7 लीटर प्रती घंटा, तो 37 है 7, तो 7 पच्चे 35, 5 सही 1 बटा 7 हो जाएगा, क्या होगा, 5 सही 1 बटा 7, घंटा में टंकी भरेगा, 5 सही 1 बटा 7, option C हो जाएगा, देखिए 36 को 7 से भाग करेंगे, तो 7 पच्चे क्या होगा, 35, 36 मिसे 35 जा 1, यह 5 सही में आजाएगा, एक अंस के रूप में, यह साथ हर के रूप में, तो इसकी जगापे हम क्या लिख सकते हैं, 5 सही 1 बटा 7, option number C, option number C, आप लोग बताईए, आप लोगों का क्या अंसर आ रहा है, एक साथ कॉमेंट करें, सारे बच्चे, बताए तो, कॉमेंट करकी बताईए, आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है, सही आंसर आ रहा है कि नहीं, सबका आंसर सही आ रहा है, या अलग-अलग आंसर आ रहा है, जल्दी से कॉमेंट करें, और अज की क्लास को अगर अभी तक लाइक आप लोग नहीं कियें, तो लाइक जरूर करिए लाइक करते हैं तो काफी अच्छा लगता है कि जो हम आपको समझा रहे हूं आपके समझ में आ रहा है ठीक है फटा फट लाइक कर दीजिए जुड़ जाईए चैनल को सब्सक्राइब भी आप सारे बच्चे कर लीजिए जितने भी स्टूडेंट है चैनल को क्या करिए सब्सक्राइब कर लीजिए गार नोटिफिकेशन वेल आइकन को अउन कर लीजिए और डेली आप लोग क्लास को जोईन करिए और मन लगा के पढ़िए ठीक है चलिए और एप को डाउनलोड नहीं किये है तो आपको भी डाउनलोड कर लीजिए एससी मे अप को डाउनलोड कर लीजिए आप लोगों को बताना चाहेंगे जो भी स्टूडेंट है जो बिहार पुलिस एक्जाम की तेहरी कर रहे है तो बिहार पुलिस एक्जाम को धियान में रखते हुए महावीर बैच में आपकी सभी की सभी क्लासेज एकदम बेसिक से जीरो लेबल से चाप्टर वाई चाप्टर चल नहीं है आप किसी भी सब्जेक्ट में कितना हो वीक है टंसन लेने की बिल्कुल भी जोरत नहीं है महावीर बैच से जुड़िये और अपने सेलेक्शन को 100% सु करके बात कर सकते हैं और साथ ही हम बता दे अगर आप त्यारी कर रहे हैं SSC MTS की SSC MTS 2023 की त्यारी कर रहे है तो इसके लिए SSC में कराद पे मुक्ती बैच चलाया जा रहे है 100% सेलेक्शन के लिए चलाया जा रहे है तो मुक्ती बैच को जो आइन करिए मुक्ती बैच की जो क्लास से चल रही है और समपूर क्लास आपकी बेसिक से है बैच से रिलेटेड कोई जयान का रही चाहिए तो आप ससी मेकर के हैप सेंटर नमबर पे कॉल करके बात कर सकते हैं और साथ ही हम आपको बता दें MP पुलिस को इंस्टेबल के लिए हम लोग महा काल बैच चला रहे है बहुत ही सांदार और जबर्जस तरीके से 100% सेलेक्शन के लिए MP पुलिस की जो फी है और 500 रुपए दिखा रही होगी अगर आप कूपन कोड लगाते है MP 50 तो यह हो जाएगा मातरो 250 रुपए में ठीक है बैच को जोईन करिए और क्लास इसको कंटिन्यू करिए कोई समस् देखिए इस कोश्चन का अंसर आप लोग दीजिए तो क्या होगा कोश्चन नमर एट क्या है काफी इंपोर्टेंट है ध्यान से देखेंगे कोश्चन है एक वेपारी ने दस कुंटल के हूं एक हजार रुपए प्रती कुंटल की भाव से खरीदा तथा आठ से ही चार पुलिस के लिए कौन से बैच लेना है यूपी पुलिस के लिए देखिए अभी हम लोगों के पास एक बैच है पुराना बैच है जिसमें आपकी जो सलेबस है और पैटन के हिसाब से पुराने पैटन के हिसाब से पढ़ाया गया है यह नहीं कि बहुत पुराना बैच है इ नहीं तो अभी हम लोग कोशिस कर रहे हैं कि 15 जुलाई से आपकी क्लासेस स्टार्ट करनेंगे यूपी पुलिस के लिए जिसमें और साथ ही साथ दिल्ली पुलिस के लिए भी स्टार्ट करेंगे ठीक है इसका अंसर दीजिए आशान कोश्चन है अच्छा सर जो फी है वो पेपर तक है या वन मंथ का है कम फी में यहीं लगता है आप लोगों को ढाइसो तीनसों फी रख देने में ता आप लोगों को लगता है कि पर मन्त अपर मंत फी नहीं है वन टाइम पेटमेंड है एक साल की वैलिडिटी है लग बाल लग सारे एक साल कम है बताइए मन्थली नहीं है एक साल के लिए बहुत ज़्यादा वैदता है आप बड़े आराम से पढ़ेंगे त्यारी करेंगे सेलेक्शन लेंगे लोग ताकि आप लोग पढ़े और सलेक्ट हो जाए उस तरह से हम लोग पढ़ा रहे हैं चले देखिए यहां पर देखिए कुछ नहीं करने बहुत आसान कोशन है कुछ करने की ज़रूत नहीं थोड़ा से समझने की ज़रूत है क्या बोला है एक वैपारी ने दस कुंटल गे कुंटल के भाव से खरीदा है मतलब 10,000 रुपे का क्या हो गया यहू खरीदा है ठीक है और कह रहा है कि खरीदा तथा आठ से चार बटा पांच परसेंट की हानी पर बेचा तो इसको देखेगा यहीं समझना है यह गुणा में हो जाता है और यह प्लस हो जाता है पांच ओ हानी पर बेचा है हानी मतलब क्या होती है हानी को क्या करते है सो से घटा के लिखते लाब को सो में जोड के लिखते यहीं तो होता है और यह क्या है परसेंट है मतलब इसका बटा क्या हो जाएगा सो यहां पर थोड़ा सा समझे दस हजार रुपए है क्या है दस हजार तो हम बदले को आप इसो को देखर गा ऐसे पर्सेंट में लिखेंगे स्था उनथ्षय गो घिएा असे समझ यहां नजबर हुद्षय पर्सेंट उनσιमिज यह अनध्रेन का फा तक स्था माइनस फ़्षया पार्षय तो और यह अगा स्था में वा पॉर्ट परसेंट नहीं, पहले आप इसको कर लिजे, पहले दो सेकंड, परसेंट नहीं, पहले आप इस ऐसे करिए, 44, sorry, 44 बटा का 5% है, तो इसको क्या करेंगे, आप 100 में से माइनस करिए, 100 माइनस 44 बटा का 5%, ठीक है, तो आप इसे देखिएगा, 5 से गुना करेंगे, 100 से 500, और 500 में से 44 घटा जिरेंगे, तो कितना होगा, ये परसेंट में है, ध्यान दीजेगा, तो 500 में से 44 चला जाएगा, तो 44 और 300 कितना हो जाएगा, पांच, और ये परसेंट में है, तो बटा का 100 होगा, तो ये 100 उपर आएगा, यानि 456 बटा का 500, ये होगा, ठीक है, इसे देखिएगा, तो डिरेक्ट आप गुना करिएगा, 456 बटा का 500, ठीक है, 456 बटा का 500, तो 500 दुना के क्या हो जाएगा, एक हजार, और ये 20 हो गया, 456 बटा के, 456 बटा के, 4900 हो जाएगा, छे दुना के 12 हो जाएगा, यानि कि 912, 912 के पीछे एक 0 लगा लिजिए, 9120, क्या होगा, 9120, इसका जो विक्रे मुल होगा, 9120 होगा, 9120 होगा, ठीक है, यहाँ पर बस आपको इतना पहले समझिएगा, बस इसको आप क्या करिये, इसको समझिएगा, हानि को क्या करते है, हानि को क्या करते है, यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है, सारे बच्चे देखिएगा, हानि को क्या करते है, 100 से घटा के लिखते है, जैसे यह है, तो आच वठी, 48, 44, 5, तो 100 में से घटाएगे, तो कितन कीटना कीटनाओगा तो समझ में 10 pasa ot μια 34 बटा का 5 यह घटाएंगे तो कितना परशेंट हो गया यह आपका आगया है कितना सब्सक्रூt Kingdom keto बटा का 5% 456 बटा का 5% है तो % का मतलब बटा में 100 ठीक है समझ में आया बताइक क्लियर है यहां पर यहीं चीज थोड़ा सा समझना है सही बटा को convert करना इसमें confusion नहीं होनी चाहिए इसमें confusion नहीं होनी चाहिए बी option आ रहे हाँ ठीक है बी अनसर आ रहे है तो यहीं होगा ठीक है देखिए हानी को क्या करते है सौ से घटा के लिखते है ना तो वही चीज तो किये है तो यह 456 बटा का 500 आ गया बस इसी को solve करना है बहुत ज्यादा इसमें दिमाग लगानी की जौरत नहीं है क्लियर है हां बस देखिए सौ से घटा के का लिख दे 44 बटा यह क्या हो गया और 44 बटा 5 % हो गया तो इसके बाद से किये तो यह कितना आ गया 456 बटा का 5 % आया ठीक है यह % तो बस इसका बटा 100 कर लिए क्योंकि percent हटाय है क्लीर है क्लीर रहें की लिए बटाइफ पटेशों रुपए पर 12 बार्सिक दर्से एक वरस का चक्रविर्धी व्याज क्या होगा अगर ब्याज हर चे माह पर जोडा जाए यानि जो ब्याज है न और हर चेमा पर जोडा जाय यह बोल रहा है बताइए क्लेग्व टाइए जल्दी से बताईए देखिए यहां पर देखिएगा यहां पर जो रुपय है जो प्रिंसिपल है और कितना है कितना है 2525 है 12% बारसिक दर है यानि 12 महीने का अगर 12% है तो ध्यान दिजेगा 12 महीने का 12% और एक वर्स का चक्रविर्दी व्याज अगर व्याज हर 6 महा पे तो 6 मही क्या होगा 6 महा पे क्या होगा अगर 12 महीने में 12% तो 6 महीने में 6% यानि 12% यानि rate of interest क्या होगा rate of interest 6% होगा ये क्या होगा ये 6% जोरत नहीं है यह टोटल पचीस सो रुपए है, और यहां पर क्या होगा, 6% छमाही है, क्या है, 6% यहां कह रहा है, अगर ब्याद 6 माहा पर जोड़ा जाए, तो एक बर्स का, चक्रविर्धी व्याजी तो बोल रहा है, तो एक बर्स में कितनी छमाही, 2-6 माही, तो आप क्या कर लिजिए, बस यही चीज करना है, इसमें बहुत ज़्यादा कंपॉंड इंट्रेस का फर्मूला लगाने की जूरत नहीं है, पचीस सो रुपए है, 12% बार्सी का, तो छमाही 6% हो गई, और एक बर्स की बात कर रहा है, तो दो छमाही हो जाएगा, तो एक सो छे परसेंट, पहला बर्स देखे, ज्यादा कुछ करने की जूरत नहीं है, यह पचास यह दो से कटाएंगे, तो कितनी बार में कटेगा, पचास बार में, यह दो से तिरपन दुना के एक सो छे हो जाएगा, यह आपका पचास और यह आपका हो गया तिरपन, और पांच पचीस सो पचीस सो डिरेक का स्क्वाइर ही तो है ये तिर्पन का स्क्वाइर ही तो है और स्क्वाइर के लिए हम आपको तरीका बताएं ने कुछ नहीं करने है तीन का स्क्वाइर क्या होगा नौ और देखिएगा तीन पचे पंदरा और पंदरा दुना के क्या होगा तीस का जीरो हासिल हो गया तीन औ जाएगा अठाइसो नौ रुपे हो जाएगा यानि जो पचीस सो रुपे है न और इस तरह से ब्याज पर दिया जाएगा अगर 12% बारसिक दर से और एक परसेंट एक वर्ष का चक्रविर्दी ब्याज पूछ रहा है और चाहर महां पर ब्याज जोड़ा जा रहा है तो यानि यानि 25 रुपे अठाइसो नौ हो गया तो कितना भी आज बढ़ा है तीन सो नौ रुपे स्क्वाइर वल्ला पता है कैसे स्क्वाइर निकाला जाता है तिरपन गुने तिरपन मतलब तिरपन करेंगे तो नौ होगा और दोनों संख्या को गुना करिए पांस तिया ही पंदर नौ ठीक है यानि 2809 यह चीज हो गया ऐसे स्क्वाइर निकाल लिया जाता है आप चाहें तो तिरपन कुने तिरपन करिए लेकिन स्क्वाइर निकालने के तरीका अशान है क्लियर है सभी को समझ में आगे 300 ना आया चलिए next question के तरफ चले अगला question देखिएगा question number 10 और परिवार का मासिक बचत ब्याय अनुपात यानि बचत और ब्याय का जो अनुपात है 3 is to 8 था जिस महीने में परिवार की आये 27,500 रुपए थी उस महीने में बचत होगी उस महीने की बचत क्या है बताईए बताईए इस question का answer दीजिए सारे student answer दे फटाफट comment करिए जल्दी से comment करके बताईए क्या होगा इस question का answer देखिये मन लगा पढ़िए तैयारी करिए selection लेना है आपको अच्छे से पढ़ना है अच्छे से पढ़ते रहिए अच्छे से तैयारी करते रहिए और अपने selection को सुनिश्चित करिए देखिये बहुत सारे बच्छांसर दे रहे है very good देखिये क्या है इसमें बच्छत और ब्याय का अनुपात दिया है बच्छत और ब्याय का अनुपात दिया है अधिगा की अई काणूपात क्या है 3 та 8 एट यानी 30 रुपए वचत है 8 रुपए खर्च है अगर देखा जाये तो तो मेहिने परिवार की थी 27,5 Heil ती उस महीने में बचत होगी उस महीने में बचत क्या होगा क्रोंपात गुलाई करी का होगा अगर हम क्षै की बात करें तो आए अगर की बात करें, आए, देखिए, आए क्या होता है? आए में बचत और बया जुड़ जाता है, तो 3 प्लस 8 इकोल टू 11, 11 रेशियो में होगी, और यही 11 रेशियो क्या है? 27,500 के बराबर है, 27,500 के बराबर है, तो एक रेशियो बराबर क्या होगा? अगर 27 रेशिय में है तो एक रेशियो बराबर 25 तो तीन रेशियो बराबर 75 अगर एक रेशियो बराबर अगर एक रेशियो बराबर 25 रेशियो बराबर 25 रेशियो बराबर 25 रेशियो थे 200 यानि कि 20,000 क्या हो जाएगा तो इसमें पूछा है बचत क्या होगा, तो बचत हो जाएगा 7500, आंसर हो जाएगा, option number B, option number क्या होगा, B होगा, very good, सभी का भी answer हा रहे, कुछ नहीं करना है, आसान है, बड़े आराम से आप लोग समझ गयोंगे, सारे बच्चे समझ गयोंगे, very good, चलिए, next देखेंगे, अ वजने का प्रयास, sorry, question number 11, question number 11, question number 11 क्या है, ये भी important है, अगला question देखें, question number 11, पांस सदस्योंगे, परिवार की आउसत आयू, 33 वर्स है, सबसे छोटा सदस्य, 9 वर्स का है, परिवार के सदस्यों की आउसत आयू, सबसे छोटे सदस्य के, जन्म के ठीक पहले, कितने वर्स ये question बोल रहा है, इसका answer दे तो आप सारे बच्चे, जल्दी से answer दीजिए, हम देखें, आप लोगों का क्या answer आ रहा है, फटा फट कॉमेंट करिए, एक साथ कॉमेंट करिए, सारे स्टूडेंट एक साथ कॉमेंट करिए, और इस question का answer क्या रहा है, आप लोग एक बार बत जो प्रेशन को समझ जाते हैं और आंसर दे देते हैं कुछ लोग समझ ही नहीं नहीं पाते हैं कि अंसर क्या होगा देखिए CGL, CHSL, MTS, UP police, railway हो गया, Bihar police हो गया, MP police हो गया, Delhi police हो गया जिन सभी एक्जाम के लिए class important है, आप लोग बस बढ़ते रही हैं मन लगा की तैरी करते रही हैं बता दे इस question को, नहीं आ रहा है answer, 24 आ रहा है, 25 आ रहा है sorry, 24 आ ऐसे नहीं answer आता है, देखिए, समझ ये का इस question को, question को समझ ये पांच सदस्य वाले परिवार की आसत आयू 33 वर्स है, यानि 5 सदस्य है परिवार में, कितने सदस्य है 5 सदस्य आयू 33 वर्स है,् तो इनके कुल आयू का योग क्या होगा पाँच गुने तैंतीस पाँच गुने तैंतीस का मतलब तीस पचीश रएस्ओ तीन पचीश पनद्गा एकसो पैसक्ट वर्स यानि अगर पूरे परिवार की आयू का योग देखे टोटल आयू कितना हो जाएगा हो还िए 165 वर्स देखें बोला है पांच सदस्य वाले परिवार की औहशत आयू 33 वर्स सबकाषा 33-33 तो पांचो लोगों का YUG कितना हो जाएगा ऐख 156 आप देखिए के रहा है कि सबसे छोटे सदस्य नौ वर्स का है सबसे जो छोटा सदस है न नौ वर्स का है तो बोल रहा है परिवार के सदस्यों की आउसत आयू सबसे छोटे सदस के जन्म के ठीक पहले कितने वर्स थी जन्म के ठीक पहले अगर सबसे जो छोटा सदस नौ साल का है उसके जन्म के पहले तो अगर हम उसको बै माइनस होगा, क्या माइनस होगा, पाँच लोगों में से 99 वर्स माइनस होगा, तो 59 वर्स माइनस हो जाएगा, तो ये क्या हो गया, 120 वर्स, उसके जर्म के पहले पूरे परिवारी की जो आयू का योग रहा होगा, वो कितना होगा, 120 वर्स, तो बोल रहा है, जर्म के ठीक पह अब जनम के पहले, अब तो गायब हो गया, कितने लोग थे? अब ही क्या है? पांच लोग है, अब उसको मैनस कर लिए, यानि उसको हटा दिए, तो जनम के पहले कितने लोग थे? चार लोग थे, पांच से भाग देने की गलती मत करियेगा, ये चार से भाग होगा, तो चार अंसर होगा 30 वर्स जनम के पहले परिवार की जो अश्यतायू थी ओ थी 30 वर्स आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए खीक है क्या होगा 30 वर्स कुछ बच्चे 45 माइनस करके 5 से भाग कर रहे हैं मार खाएंगे जब 45 माइनस कर दिये 9 वर्स सबके में से माइनस कर दिये तो वह ब्यक जो छोटा बच्चा था न वो हट गया क्योंकि 9 वर्स इसका माइनस हो गया और सब लोगों में से 9 वर्स माइनस हो गया तो ब्यक्ति 4 ही बच गया 5 नहीं बचेंगे इसको समझने का प्रयास करिए ठीक है आगे चले next question के तरफ clear है सभी को समझ में आ गया है very good बहुत अक्स समझ में आ गया है तो आगे चलिए अगला question आप देखेंगे question number 12 question number 12 जो है न यह most important question है और इस question को हम रख रहे हैं test के तोर पे देख रहे हैं कितने student इस question का answer दे रहे है question है यदि 10 आदमी 10 काम 10 दिनों में कर सकते हैं तो 5 आदमी 5 काम कितने दिनों में कर पाएंगे यह question तो यह पुछ लिया जाता है कि अगर 5 कपड़े 5 घंटे में 5 लोग 5 कपड़े 5 घंटे में धो रहे तो दस कपड़े 10 कंड़े में कितने दो हैंगे 1000 कुछा जाता है है यह jun पाउच बन्दर 5 आम 5 घंटे में खा रहे हैं कितने घंटे में खाएंगे ऐसा question आप लोगों सुना होगा भोगा बहुत आशाओ आप लोगों का गलती सलत इसमें बस समझने की जरोगा दिमाग लगाने की जरोगा चाहर है परमुला थो उप लोगों को बता ही है। 20 वाले मार खाएंगे वह अलग ही लेबल के हैं बताई क्या अंसर होगा जल्दी से बताई इस कुश्चन का अंसर आप लोगों का क्या रहे है देखिए उच नहीं करना है बहुत आसान है देखिए इसको ऐले फ़र्मूला आप लोगों को बता है है M1 d1 बता W1 बराबर M2 d2 बता W2 यह फर्मूला हम आप लोगों को बता है नَ देखिए यहां प्sky आप आपको थोड़े सुरियना है 10 आदमी है दस काम है 10 दिमें 10 आदमी M1 की जगा 10 आदमी है कितने दिन ने रहे है Whisky 10 दिन में काम क्या कर रहे are 10 काम कर रहे हैं. आगे बोल रहा हैं. 5 आदमी हैं. काम क्या है? 5 काम है. कह रहा है, कितने दिन में करेंगे? तो d2 टीन में करेंगे. устить 2 की वैलो लाना है. कुछ ने करना है. 5 से 5 कर गे है. 10 से 10 कर गे. D2 बराबर 10. तो d2 बराबर क्या होगा? 10 दिन, अभी यह मत बूचिएगा कैसे हुआ, अगर देखा जाए, एक आदमी को, एक काम पकड़ा दिया जाए, तो कितना दिन लगेगा, 10 दिन लगेगा, वही चीज, तो 5 आदमी को, अगर 5 काम पकड़ा दिया जाए, प्रतेक वेक्ति को एक एक काम, तो कितना दिन लगेग दसी कि Україप कhसम प्रकुःज में दॉपान अजानेल दा तो दिन कितना लगा दस दिन उसी परकार से पांच आदमी पांच आदमी है catching यूंत्या व समझना में यूज की देशीव करना मि आज कि consigacie क्के समस्दो कुछ करती की है 10 10 10 5 5 5 और option में भी 5 मिल जाता है answer देखे गलत कर बढ़ते हैं ठीक है ऐसे नहीं करना है यहाँ पर concept समझना है concept समझ जाएंगे तो प्रफेशन को बड़े आराम से solve कर लेंगे नहीं समझ पाएंगे तो आपको समझने में दिक्कत हो ठीक है नहीं समझेंगे तो प्रफेशन क् क्यों करें यहाँं यहाँ है तो इन बार्फेशन में से आप लोगों ने कितने questions सही करें जल्दी से एक बार comment करें तो सारे बच्चे comments करके बताएं आज 12 नहीं कि penguin कर Stef फटा फट एक वर आप लोगों को कोविटलकार थाँ में के बताएं हम देखनाल चाहते हैं आप है तो सब्सक्राइब करके जूर जाईए नोटिफिकेशन वेल आइकोन को भी आन कर लिजे और डेली क्लास को आप लोग जोईन करिए घर में छोटे भाई बहन दोस्ट जो भी है उन्हें भी बदाईए ससी मेकर से जूड़े पढ़े और सेलेक्शन ले ठीक है चले आप को भ अरे बचाट वजे जरूर जुड़ेंगे ठीक है मन लगागे पढ़िए एप को डाउनलोड करिए एप पे आपके आगामी सभी एक्जाम के लिए क्लास से चर नहीं है बिहार पुलिस के लिए महाबीर बैच चल रहा है फी दो सो पचास रुपे है और MP पुलिस के लिए मह काल बैच चल रहा है फीज की 500 दिख रही होगी कूपन कोड अगर आप अपलाई करेंगे MP 50 तो यह 500 रुपे हो जाएगी और साथ ही हम आपको बता दे और भी आप जो भी किसी अन्नी एक्जाम की तयारी करें जैसे से म्टीस की तयारी कर रहा है तो इसके लिए मुक्ती बै किये महनत करिए और अपने सेलेक्शन को सुनिशीत करिए ठीक है क्लास बहुत ही अक्षा लगा है ठीक है क्लास बहुत ही अक्षा लगा है तो अच्छी बात है महनत से पढ़ेंगे तो अच्छी होंगी सारी अच्छी लगेंगी जब आप मन लगा के त्यारी करेंगे यूटूब चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब करके जूड़ जाए डेली आप लोग पढ़िए मैनत करिए कल आट बचे रिजनिंग की क्लास होगी सारे बच्चे जरूर जूड़ेंगे ठीक है तो आज की क्लास को क्या करते हैं दोस्तों यहीं तक रखेंगे बाकि आपकी क्लास होगी नेक्स्ट है ठीक है कल आठ बचे अच्छे से पढ़िए जिनका कम कोशन साई हो रहा है नों ने घपडानी की ज़रूरत नहीं है मैनत करनी की ज़रूरत है मैनत से सबकुत संभव है मैनत करिए आप लोग इस क्लास की पीडिए आपको आप पे मिल जाएगे अगली क्लास में तब तक के लिए दोस्तों धन्यबाद कोई लक्ष मनुस के साहसे बड़ा नहीं हारा वही है जो लड़ा नहीं अगर आपने दसवी पर इक्षा पास कर ली है तो हो जाएए तयार एससी दे रहा है MTS के जरिए सरकारी नोकरी पाने का एक सुनहरा मौकार एससी MTS में आपकी 100% सेलेक्शन सुनिशीत कराने के लिए एससी मेंकर आप पर चलाया जा रहा है मुक्ती बैच जिसमें आपकी सारी क्लासेज और वह भी अध्यापोकों के माध्यम से एक दम बेसिक से जिरो लेबल से और चैप्टर बाई चैप्टर चलाया रही है तो बिना देरी किये आज ही जॉइन करें ससी मेंकर का मुक्ती बैच अधिक जानकारी के लिए डाउनलोड करें ससी मेंकर का आप और दिये गए नमबर पर कॉल करें झाल झाल झाल